Hello everyone, welcome to Champak news channel. और दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं दलजीत कौर के बारे में और हाल ही में हुए उनके देहांत के बारे में। सो, दोस्तों, जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। दोस्तों, पंजाब की फेमस एक्ट्रेस थी दलजीत कौर और अगर बात करें इनके निधन की तो 17 नवंबर 2022 को सुबह सुबह इनका निधन हुआ। यह उनहत्तर वर्ष की थी और ये काफ़ी समय से बीमार चल रही थी। इनको दिमागी संबंधी बीमारियां चल रही थी और शरीर भी इनका काफ़ी कमज़ोर था। काफ़ी समय से अस्पताल में भर्ती थी, जिसके चलते इनका निधन हो गया। और दोस्तों, आज 12 बजे इनका अंतिम संस्कार हुआ। चलिए दोस्तों, अगर इनकी फ़िल्मों के बारे में जानें तो इन्होंने 10 से ज़्यादा हिंदी फ़िल्में करी हैं और 70 से ज़्यादा पंजाबी फ़िल्में और ये काफ़ी फेमस अभिनेत्री रही हैं। अगर इनकी पढ़ाई की बात करें तो इन्होंने लेडी श्री राम कॉलेज से ग्रेजुएशन करी है और उसके बाद इन्होंने पुणे फिल्म इंस्टीट्यूट से एक्टिंग क्लासेस ली है। दोस्तों, इन्होंने अपना डेब्यू किया था 1976 में फिल्म फिल्म दास से और इन्होंने इनकी कुछ फेमस फिल्में थी पुत्त जट्ट दे और मामला गड़बड़ है, की बुनी दुनिया दा और सरपंच और पटोला। दोस्तों, अगर इनके पिता की बात करें तो इनके पिता थे हरमिंदर सिंह देओल और उनके देहांत के बाद इन्होंने कुछ समय के लिए मूवीज़ करना बंद कर दिया था। उनका देहांत हुआ था एक रोड एक्सीडेंट के अंदर। दोस्तों, 2001 में ये वापस मूवीज़ के अंदर नज़र आई, लेकिन इस बार इन्होंने लीड एक्ट्रेस की जगह माँ का रोल और थोड़े बड़ी उम्र के रोल करना इन्होंने स्टार्ट किया। जैसे कि इन्होंने सिंह वर्सेस कौर मूवी के अंदर गिप्पी ग्रेवाल की माँ का रोल निभाया था। दोस्तों, अगर बात करें तो ये नेशनल प्लेयर भी रह चुकी है कबड्डी और हॉकी के अंदर और ये लुधियाना से बिलोंग करती थी। लेकिन ज़िंदगी के आखिरी दिन इन्होंने गुरुसर सुधार बाज़ार में अपने भाई हरजिंदर सिंह के घर पर बिताए थे। सो दोस्तों, कैसी लगी आपको दलजीत कौर की कहानी और आपका क्या कहना है मुझे comment सेक्शन में बताओ। और इसी टाइप का और कंटेंट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। Thank you so much.